Hello friends, good evening and welcome again to Dhan Mantra channel. दोस्तों, आज धनमंत्रा चैनल की तरफ से आपको vodafone idea पर एक वीडियो जारी किया जा रहा है, क्योंकि कई लोगों की यह फरमाइश थी, आप हमेशा यूट्यूब पर यस बैंक के बारे में ही वीडियो बनाते रहते हैं। तो आज धनमंत्रा ने पहल की है कि यस बैंक से थोड़ी हटकर बात की जाए और काफ़ी लोगों की डिमांड आ रही थी कि vodafone idea पर या आलोक इंडस्ट्रीज़ पे, और कई ऐसे स्क्रिप्ट थे जिस पर लोगों ने वीडियो बनाने की बात कही थी। सो दोस्तों, सैटरडे के दिन vodafone idea का रिज़ल्ट आया था, तो हमने सोचा कि इस पर एक एनालिसिस करके एक वीडियो बनाई जाए। दोस्तों, जैसे कि हमारी टैगलाइन कहती है, इस target of rupees eighteen coming in Vodafone. दोस्तों, अठारह रुपये की क्यों बात होती है वोडाफोन में, पहले तो आप ये जान लीजिए। दोस्तों, तेरह रुपये पचास पैसे एक बहुत बड़ा हर्डल था वोडा के लिए, जो आपने देखा होगा कि छः से सात महीने पहले उसने इस हर्डल को क्रॉस किया था, लेकिन तेरह रुपये अस्सी पैसे जाने के बाद वहाँ से इसने पलटी मारी थी और वापस शेयर नीचे गिरने लगा था। और कई बार के उथल पुथल के बाद कभी वो नौ रुपये पे गया, कभी साढ़े आठ पे गया, कभी ग्यारह पे, और आप देख रहे हैं कि पिछले पाँच छः महीने से वो एक रेंज बाउंड में फंस गया है। सो दोस्तों, अगर वोडाफोन का शेयर तेरह रुपये अस्सी पैसा क्रॉस करता है तो उसका जो पड़ाव है वो अगला अठारह रुपये का ही आता है। इसलिए आप देख रहे होंगे कि टीवी पे भी कई एनालिस्ट अठारह रुपये की बात करते हैं, क्योंकि उनको ये फ्राइडे के दिन भी ये लग रहा था कि तेरह रुपये का लेवल क्रॉस करेगा और तेरह पचास पहुंचेगा, और वहाँ पे अगर ये स्टे करता तो अठारह रुपये की एक जर्नी शुरुआत हो जाती vodafone idea में। तो दोस्तों, वोडाफोन का रिज़ल्ट आया है और हम इस रिज़ल्ट की जो एनालिसिस करेंगे, देखिए कई यूट्यूब पे इसकी एनालिसिस हो चुकी है, टीवी पे भी आपने देखा होगा और प्रिंट मीडिया के थ्रू भी आपने रिज़ल्ट को देखा होगा। तो बहुत से नंबर गेम में हम लोग नहीं जाएंगे, एक कंसेप्चुअल एनालिसिस करेंगे रिज़ल्ट का और इस बात पे चर्चा करेंगे कि आने वाले भविष्य में क्या वोडाफोन एक मल्टी बैगर हो सकता है, इसकी क्या टारगेट्स हो सकती हैं और हमारी आपकी क्या स्ट्रेटजी इसमें हो सकती है। दोस्तों, ये जो वीडियो मैं इस यूट्यूब के माध्यम से जारी कर रहा हूँ, ये एक एजुकेशनल पर्पस के लिए वीडियो है। ये मेरी स्वयं की एक एनालिसिस है जो मैं एजुकेशन पर्पस के लिए दे रहा हूँ। आपको बाइंग और सेलिंग का जो भी डिसीजन है वो अपने विजडम को यूज़ करके लेना है और अपने वित्तीय सलाहकार की राय लेने के बाद ही इसमें कोई डिसीजन आपको लेना है। एज ए डिस्क्लोज़र, मेरा vodafone idea में अभी कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है। आने वाले समय में मैं हो सकता हूँ इसमें कोई इन्वेस्टमेंट करूँ या ना करूँ। फ़िलहाल आज के समय मेरा vodafone idea में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है और जो मैं आने वाली चंद लाइनें vodafone idea के बारे में कहने वाला हूँ वो एक सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए ही है।
दोस्तों, मेरे हिसाब से जो वोडाफोन का रिज़ल्ट आया है वो एक सेटिस्फैक्ट्री रिज़ल्ट है और मैं इसे एक पॉजिटिव रिज़ल्ट कहूँगा। और मेरा ये मानना है कि ये रिज़ल्ट अगर मार्केट आवर में आते तो वोडाफोन के परफॉर्मेंस पे, प्राइस परफॉर्मेंस पे इसका एक पॉजिटिव असर पड़ता। दोस्तों, जब भी एक टेलीकॉम कंपनी के रिज़ल्ट आते हैं तो सबसे पहली चीज़ आप देखते हैं कि what is A R P U, जो एवरेज रेवेन्यू पर यूज़र होती है। देखिए, वहाँ पर इन्होंने एक बढ़ोतरी दिखाई है, जो पहले एक सौ नौ रुपये की थी वो एक सौ इक्कीस रुपये की है। हाँ, अगर आप भारती से कंपेयर करेंगे और जियो से कंपेयर करेंगे तो ये फिगर कम है, क्योंकि भारती का जो ए आर पी यू है वो एक सौ छाछठ रुपये है और जियो का जो है वो एक सौ पैंतालीस रुपये है। लेकिन देखिए, जब ग्लास हाफ फुल होता है तो आप ऑप्टिमिस्टिक भी हो जाते हैं। तो ये कहने के लिए एक अच्छी चीज़ है कि भविष्य में वोडाफोन के लिए एक स्कोप है कि अपनी ए आर पी यू जो है वो इंडस्ट्री इंडस्टर इंडस्ट्री स्टैंडर्ड के बराबर ले आए, और जब इंडस्ट्री स्टैंडर्ड के बराबर वोडाफोन आर ए आर की ए आर पी यू आ जाएगी तो आप ये देखेंगे कि टॉप लाइन और बॉटम लाइन में बहुत फ़र्क पड़ेगा। तो मैं जो ए आर पी यू में इंक्रीज़ हुआ है वोडाफोन को, उसको एक पॉजिटिव जो है दिशा में लेता हूँ। देखिए, वोडाफोन की एक बहुत बड़ी समस्या थी कि उनके लॉसेस बहुत होते थे। देखिए, लॉस तो उन्होंने आज भी दिखाया है चार हज़ार पाँच सौ बत्तीस करोड़ का, लेकिन अगर आपको इसको वाई ऑन वाई और क्यू ऑन क्यू से कंपेयर करेंगे तो ये लॉसेस जो हैं वो थोड़े स्क्वीज़ हुए हैं। देखिए, ग्रॉस रेवेन्यू भी इनका अगर आप क्यू ऑन क्यू लेंगे, मतलब पिछले क्वार्टर से लेंगे तो बढ़ोतरी हुई है। देखिए, वोडाफोन के लिए वाई ऑन वाई परफॉर्मेंस अगर आप लेंगे तो वहाँ तो देखिए 1.76% की ग्रॉस रेवेन्यू में कमी आई है, लेकिन वोडाफोन के लिए एक बड़ी अच्छी चीज़ है कि क्यू ऑन क्यू लेवल पे उन्होंने अपने ग्रॉस रेवेन्यू को बढ़ाया है। देखिए, गिरा नहीं, ये बहुत अच्छी चीज़ है। देखिए, वोडाफोन जब प्रॉब्लम में थी तो उन्हें ये एक चीज़ समझ में आ गई थी कि हमें अपने एक्सपेंसेस को जो है कंट्रोल करना है, और वहाँ पे इन्होंने बड़ी सक्षमता दिखाई है। और करीब उन्होंने, आप ये देखेंगे कि करीब 1200 करोड़ रुपए से वाई ऑन वाई लेवल पे उन्होंने अपने एक्सपेंसेस को कंट्रोल किया है। और इसी एक्सपेंस कंट्रोल करने के आधार पर उन्होंने जो अपनी एबिटा है उसमें भी इंक्रीज़ दिखाया है, जहां वो आज चार हज़ार दो सौ छियासी करोड़ पे खड़ा है। और जो एबिटा मार्जिन है वो उनकी जो है 30.8% से बढ़कर उनतालीस पॉइंट तीन परसेंट हो गई है। दोस्तों, जो वोडाफोन का सब्सक्राइबर बेस है वो देखिए समय के साथ गिरता है, और लेकिन अगर आप इस क्वार्टर में देखेंगे तो उसके गिरने की जो रफ्तार है वो बहुत कम हो गई है। और ये अगर आप देखेंगे इस समय 269.8 मिलियन सब्सक्राइबर वोडाफोन के खड़े हैं, जो पिछले बार थ्री ज़ीरो फोर मिलियन के थे। लेकिन जब आप इसको टू जी और फोर जी के परिप्रेक्ष्य में देखेंगे तो उन्होंने फोर जी के जो कस्टमर बेस हैं उसमें बहुत ही बढ़ोतरी करी है। ब्रॉडबैंड के अगर आप यूजेस देखेंगे वो सब्सक्राइबर इनके बड़े वॉपिंग तरीके से बढ़े हैं और उनके जो आपने देखा होगा 12.4 मिलियन सब्सक्राइबर थे ब्रॉडबैंड के, जो अभी 120 मिलियन हो गए हैं और जो 4G के भी सब्सक्राइबर हैं वो भी बढ़े हैं। तो एक पैराडाइम शिफ्ट हो रहा है और आपने को ये देखना पड़ेगा कि आने वाले समय में अगर इसी स्पीड से इनके 4G सब्सक्राइबर बढ़ते हैं और देखिए इंडस्ट्री में भी एक सिनेरियो ऐसा बढ़ रहा है कि जो है प्राइस इंक्रीज़ करी जाए, तो आपको from this quarter onwards Vodafone के जो रिज़ल्ट में मेरे हिसाब से एक बढ़ोतरी ही देखी जाएगी। दोस्तों, दुनिया की नंबर वन कंपनी है वोडाफोन और इनका जो कोलेब्रेशन है आइडिया के साथ, जिसके ओनर बिरला ग्रुप हैं। देखिए दोनों लोग एक बहुत ही ताकतवर कंपनी है, एक बुरे दौर से गुजर रही है, लेकिन आने वाले समय में अगर इसी प्रकार की परफॉर्मेंस होती रही और अपने कॉस्ट पे इन्होंने कंट्रोल किया और 28 तारीख को जो फंड रेजिंग की मीटिंग है उसमें कुछ पॉजिटिव रिजल्ट्स आते हैं, तो देखिए जो चीज़ें हैं वो काफ़ी अच्छी दिशा में मूव कर सकती हैं। देखिए जो उकला की रेटिंग आई है उसके हिसाब से इनका जो 4G का नेटवर्क है वो सबसे तेज़ चलता है, कई बार हमने देखा, लेकिन हमें इस तेज़ नेटवर्क को इनके जो परफॉर्मेंस में है उसको भी तेज़ी के रूप में देखना पड़ेगा। सो दोस्तों, अभी आपने कई लोगों ने ये चर्चा सुनी होगी कि वोडाफोन पीएलसी से भी Vodafone idea को जो अभी वीग हम कहते हैं उस उसमें पैसे आने वाले हैं करीब 6000 करोड़। ये देखना है कि वो पैसे कब आएंगे। कुछ टैक्स रिफंड भी आने वाले हैं, जीएसटी रिफंड है, तो ये चीज़ें जब आएंगी तो कॉस्ट डिडक्शन में जो इनका जो लोन है उस डिडक्शन में इन पैसों का इस्तेमाल होगा। और और जो इनकम टैक्स के भी रिफंड आने वाले हैं उससे भी आप देखेंगे कि भविष्य में इनकी जो लोन है उसमें एक काफ़ी बल्क रूप से जो है गिरावट आएगी। देखिए दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट से एक जजमेंट आने वाला था फ्राइडे के सेशन में, वो डिले हो गया है क्योंकि कुछ चीज़ें इन्होंने वहाँ पे और भी क्लैरिफाई करनी है कि जो एजीआर का कैलकुलेशन हुआ था वो गलत था। तो देखिए अगर वो डिसीजन वोडाफोन के लिए पॉजिटिव होता है तो उसका बड़ा पॉजिटिव इम्पैक्ट आएगा। 28 तारीख को जो बोर्ड मीटिंग है उसमें ये देखना है कि किस प्रकार के जो फंड रेस किए जा रहे हैं। ओवरऑल दोस्तों ये वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, आने वाले वीडियो में ऑल क्लैरिफिकेशन हम डिस्कस करेंगे। देखिए कैश फ्लो जो है वो अभी पॉजिटिव हो गया है, तो देखिए all things are pointing towards positive scenario in the coming days for Vodafone Idea. देखिए एक बहुत बड़ा ग्रुप है, काफ़ी चीज़ें इसमें संभव हैं। तो दोस्तों हमें आने वाले दिनों में जो तेरह रुपये का लेवल देखना है और ये देखना है कि तेरह रुपये का लेवल क्रॉस करने के बाद अगर ये तेरह रुपये पचास पैसे के ऊपर सस्टेन करता है तो दोस्तों ये मान के चलिए कि अट्ठारह रुपये की जर्नी वोडाफोन में स्टार्ट हो सकती है। दोस्तों नीचे के तरफ हमें जो सपोर्ट के लेवल देखने हैं, वो जो मेजर सपोर्ट है वो ग्यारह रुपये पचास पैसे का है और जैसा कि अभी हम लोगों ने डिस्कस किया कि जो ऊपर का हर्डल है वो तेरह रुपये का हर्डल है। ओवरऑल दोस्तों, चूँकि हमने ये वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, अगर आप रिज़ल्ट के हिसाब से देखें तो देखिए सेल हमारे हिसाब से तो रिज़ल्ट पॉजिटिव ही है, तो let's hope things should come out better on Monday.